प्रेंट्स आज हम लोग एक नया चैप्टर स्टार्ट करने वाले हैं जो की है प्रतिसत और अगर प्रतिसत को हम लोग अच्छे से समझ लेंगे तो इस पे आने वाले कम से कम चार चैप्टर हमको आसाने से समझ में आ जाते हैं जो की आपके हैं लावहान ही हो गया आपका जो है उसके बाद साजा जिसको पार्टनसीब बोलते हैं वो आपको अच्छे से समझ में आने वाला है फिर इसे पे आधारित होता आपका जो है यसाई और सी आई अलब जो है सिंपल इंट्रेस्ट और कमपाउंड इंट्रेस्ट भी इसी पे आधारित होता है ठिक एट तो आईए सबसे पहले हम जान लेते हैं कि जो की इसमें जो बेसीक है इसका वो क्या क्या है कि भिन्य को प्रतिस्ट में कैसे बANA बदलते हैं और प्रतिसद को भिन्य में बदलते कैसे when यह चीज़ाना बहुत जरूरी होगा ठीक है त तो उस चीज को जाने से पहले हम लोग यह देख लेते हैं कि प्रतिसत में किस टाइब की प्रस्ण बनते हैं मतलब प्रस्णों का पूछने का तरीका क्या क्या है उसमें क्या क्या होता है किस प्रकार के प्रस्ण पूछे जाते हैं इसको बात देख लेते हैं जैसे इसमें आत एक आता है चुनाव सम्बंदी प्रस्ण में आएगा कि दू इमिदवार है एक ने इतना मत पाया दुसरे ने इतना मत पाया ये उस्ते जीता ये उस्ते हारा इस प्रकार के जो प्रस्न बंते हैं उसको चुणाव स Tamamberg प्रस्न बोलते thought फिर आता है एक्जाम संबंधी एक्जाम संबंधी प्रस्ण में रहेगा कि एक विद्यार्थी है और जो है इतने यंक पाया इतने यंकों से उत्रीड हो गया या उत्रीड होने से ज़्यादा पाया इस परकार के प्रस्णों को एक्जाम संबंधी हम लोग कहते हैं फिर आता ह प्रस्ण में पूछे जाते हैं आगे है जनसंख्या संबंदी प्रस्ण में ये पूछा जाता है कि एक नगर के जनसंख्या मालिजे 2000 है दो बर्स के बाद 20% बढ़ जाती है तो दो बर्स के बाद जो है उसकी जनसंख्या कितनी हो जाएगी इस परकार के प्रस्णों को प्रति अब भिन्न को प्रतिसत में बदलना जानते हो मैं क machus आपना एक जिस परकार घर बनाने से पहले एक न्यूँ तयार करनी पड़ती है उसे प्रकार से इन प्रसनों को हल करने के लिए हम में एक new बनानी पड़ेगी एक समझ बनानी पड़ेगी तब जाके हम बड़े से बड़े प्रस्णों को आराम से हल कर पाएंगे तो आई ये पहला जो अपना topic है आज है भिन को प्रतिसत में बदलना ठीक है भिन को प्रतिसत बदलने के लिए कुछ नहीं करना है जैसे मालीजे कोई भिन है a by b ठीक इसको बस आप 100 से क्या कर दीजे multiple कर दीजे तो वह आपका प्रतिसत में क्या हो जाएगा बदल जाएगा ठीक है तो यहाँ पर हमने देख लिए लिखा भी है एक बटा a by b भिन है तो a by b into आप 100 कर देंगे तो किसमें बदल जाएगा वह आपका बदल जाएगा प्रतिसत में तो वही चीज हमने यहाँ को लिखके अलग से बता दिया अब आईए इस पर best question देख लेते हैं जैसे कुछ example को देखके समझ लेते एक बटा दो तथा एक को प्रतिसत में बदलो तो हमने क्या किया कुछ नहीं करना है भिन में एक बटा दो भिन है अपना उसको कितने से 100 से multiple कर दीजिए एक बटा दो गुड़े 100 करेंगे तो 2 एक करनम 2 और 2 से जब काटेंगे 50 तो आ जाएगा 50% अब एक को देखेंगे त एक को हमें एक बटा एक बटा एक भी लिख सकते हैं ठीक है एक बटा एक लिखेंगे तो आप एक को जब 100 काटेंगे तो 100 बार जाएगा तो मतलब एक का कितना आ जाएगा एक कितना है 100% है अगर 2 को निकालेंगे तो कितना आएगा 200% आ जाएगा ठीक है फिर आगे कुछ और एक्जामपल है, जैसे 1 बटा 3, 1 बटा 5, तथा 1 बटा 7 को प्रतिसरत में बदलो, कुछ भी दिया हो, 1 बटा 10, 2, 1 बटा 50, दे 1 बटा 20, कुछ नहीं करना, 1 बटा उतना गुड़े 100 कर देना, तो 1 बटा 3 गुड़े हम 100 कर देंगे, तो कितना आ जाएगा, इसको जब साथ गुड़े सो करेंगे तो नहीं कटेगा फिर इसको भिन्न में बदलेंगे आप तो जो है काट अगर काट की करेंगे चोदा सते अठानवे दो सो चौदा साही 2 बटे 7 परसेंट ठीक है इतना आ जाएगा अब ये तो हम समझ गए कि भिन्न को प्रतिसत में कैसे बदलते हैं ठीक अगर कहीं प्रतिसत दिया है तो उसको भिन्न में कैसे बदलेंगे तो अभी ये चीज़ हम लोग सीखते हैं इसमें क्या होगा प्रतिसत को भि बदलने के लिए तो यहां प्रतिसत बराबर प्रतीसत बराबर अगर कहीν दिया उसको बदलना है तो प्रतिसत बड़ते 100 कर देंगे तो उसको कुछ एक जाम से हमझने लेते हैं पहे हो Crew तो 50 से कने 50, 52, 100, बराबर 1 बटा 2, आ जाएगा भिन्न में, ठीक है, और कुछ एक्जामपल जिसे 25%, 20%, 80%, 70% को भिन्न में बतल लिए, तो 25% के लिए क्या करेंगे, 25 बटे 100 कर देंगे, तो 25 से कने 25, 24, 100, बराबर 1 बटा 4, ठीक, अब 20 के लिए क्या करेंगे, 20 बटे 100 कर दें अगर 70% के लिए करेंगे, तो 70 बटे 100 करेंगे, तो 00 कर जाएगा, 7 बटे 10 बिन्न में आ जाएगा, तो आप लोग जो बेसिक है, उसको सीख गये हैं, कुछ बिसेशिस में है नहीं, बिन्न को ध्यान रखिए, दो चीज बस ध्यान रखना अभी तक, जितना हमने बताया, अ अगर भिन्न को प्रतिसत में बदलना है, तो भिन्न गुडे 100 कर दिजिए, और प्रतिसत को भिन्न में बदलना है, तो जो है, प्रतिसत बटे 100 कर दिए, बस इतना ही करना है, अभी तक जितना हम लोगों ने पढ़ा, उसके अधार पर एक चार्ट बनाए हैं हम लोग, यहा जो अगर आप लोग याद कर लेंगे क्योंकि कुशन में चीज दिया रहेगा अगर आप उहां से कनवर्ट करेंगे तो आपको टाइम लगेगा इसको याद जब रहेगा तो आपका समय बचेगा अपर रिच्छा में आप ज्यादा फ्यादा प्रस्णों को हल कर पाएंगे ठीक है तो यहाँ पे आपको क्या दिया है फ्रैक्शन बैलू दी हुई है मतलब भिन वाली बैलू दी है उसी के साथ में उसका प्रतिसत बैलू भी दिया हुआ है तो आईए रेखते हैं जैसे एक बटा दो है एक बटा दो को अगर प्रतिसत में बदलना है तो हम बता है ए ₹ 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 अगर एक बटा ग्यारा है तो ग्यारा नीचे आएगा आएगा अगर एक बटा Whenever है तो 9 नीची आएक गयारा उपर आएगा देख रहे हैं दोनों एक दूसरे से अपोजिट है वहलं उके और इसको आप गुड़े 100 करके देख भी सकते है और इसके diffé vaccinations यह यह एक निलए कि यह तो आपका परिच्छा में समय बचेएगा नहीं तो आप पहले जो है उसको गुड़ा करके 100 से फिर मल्टी जब फिर उसको परसत में बदलेंगे टाइम लग जाएगा ठीक है इसमें दो तीन काफी मातपूर हैं जो बार बार पूछे जाते हैं जैसे आपको यह ध्यानकना है कि 3 बटा 8 जो है 37 सही 1 बटा 2 परसंट के बराबर होता है और जो है आपका 4 बटे 7 जो होता है वो 57 सही 1 बटा 7 परसंट के बराबर होता है इस चीज को आप ध्यानक लखेंगे ठीक है तो इस चार्ट को आप लोग एक बार बना लिजेगा और इसको जहां पर पढ़ते हैं आप इसकी इसकी सॉड भी यहां से ले सकते हैं जहां पर पढ़ते हैं नहीं तो बुक में आपको यह sleeping जाएगा जहां पर इसके बाद आप लोग क्या क्रिए इसको बना लिजे और जहां पर पढ़ते हैं वहां पर इसको चिपका लिजेगा एक से दो बार देखेंगे एक बार सुबाव्ट के देख लिजे फिर उसको कहीं पर जा में आपका परसेंटेज आपको बहुत आसान लगने लगेगा क्योंकि परसेंटेज में कुड़ा भागी करना रहता है गर यह याद रहेगा तो कोई दिक्कत आपको नहीं होने वाली है तो ठीक है मित्र आज का वीडियो हम लोग यहीं तक रखते हैं मिलते हैं कल एक जो है ए सब्सक्राइब करें ठीक है मिलते हैं कल तब तक लिए जय हिन जय भारत बंदे मातरों